Hello everyone, welcome back to my channel Shraddha Shivani Saxena. कैसे हैं आप? आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ और आज फिर से हाजिर हूँ एक नई वीडियो को लेकर। फ्रेंड्स, आज भी मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो आप लोगों को बहुत पसंद आएगी और खाने में भी बहुत टेस्टी होगी। और इससे पहले मैंने वीडियो शेयर करी थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि कैसे रेस्टोरेंट स्टाइल डोसा आप घर पे बहुत आसानी से बना चुके हैं और वो वीडियो मेरे चैनल पर है। अगर अभी तक आपने नहीं देखी है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जाके देख सकते हैं। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, आपने बहुत तरीके की पकौड़ी खाई होंगी, आलू की, प्याज की, बैगन की, पनीर की। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि कैसे आप अंडे की पकौड़ी बनाएँ। यस फ्रेंड, एग जो अंडा होता है, आज मैं आपको बताऊँगी कि कैसे आप उसकी पकौड़ी बना सकते हैं जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, यम्मी और डिलीशियस लगती है। मोस्टली अंडे की हम लोग भुजिया बनाते हैं, ऑमलेट बनाते हैं, ब्रेड ऑमलेट बनाते हैं, पर आज मैं आपके सामने एक नई रेसिपी शेयर कर रही हूँ जिसमें आप अंडे की पकौड़ी बना सकते हैं। वो खाने में बहुत टेस्टी लगती है और कुछ ही मिनटों में बनके रेडी हो जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, मेरे साथ किचन में चलिए और अब मैं आपको बताती हूँ कि कैसे आप अंडे की पकौड़ी घर पर बना सकते हैं।
किसी भी पकौड़ी बनाने के लिए हमें सबसे पहले उसके साथ चटनी की ज़रूरत होती है। तो चटनी बनाने के लिए हमें यहाँ पे क्या चाहिए? हमें चाहिए हरा धनिया, मिर्च, दो टमाटर और लहसुन। बिना चटनी के किसी भी पकौड़ी का कोई मज़ा ही नहीं है। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक मिक्सी जार में टमाटर, धनिया, लहसुन, हरी मिर्च और नमक स्वाद अनुसार ले लिया है। फ्रेंड्स, इसमें आप लहसुन और मिर्च थोड़ी सी ज़्यादा रखिएगा तो ये चटनी बहुत अच्छी लगेगी बनकर। और जो पकौड़ी हम बना रहे हैं उसमें भी इसका एक बहुत अहम रोल है। देखिए उसके बाद मैंने इसको खाली कर दिया और ढक के रख दिया और मैंने इसमें प्याज, ओनियन को चॉप कर लिया है और वो भी ढक के रख दिया है। अब हम क्या करेंगे, अब हम लेंगे, जब हम अंडे की पकौड़ी बना रहे हैं तो हमारा जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है एग। तो अब मैं एग ले रही हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं जो एग है वो एक कुकर में ले रही हूँ और उसमें मीडियम फ्लेम पे दो विसल लूँगी और मेरा एग रेडी हो जाएगा बॉईल होके। आप चाहें तो किसी भगोने या कटोरे में भी उबाल सकते हैं, पर आप एक बार कुकर में उबाल के देखिएगा, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है जब हम भगोने या फ्राई पैन वगैरह में उबालते हैं तो कभी हमारे अंडे उबलते हैं तो कभी कच्चे रह जाते हैं, कभी पक्के हो जाते हैं। अगर आप इस तरीके से दो विसल लेंगे मीडियम फ्लेम पे तो आपके एग एकदम बढ़िया से बॉयल होके रेडी हो जाएँगे। आप देख सकते हैं मैंने मीडियम फ्लेम पे दो विसल ली है और मेरे एग इतने अच्छे से उबल चुके हैं। अब एग ठंडे होने रख दिए, अब हम ले रहे हैं बेसन। देखिए, अब हमें एग की पकौड़ी बनाने के लिए हमें चाहिए बेसन। आप एग की क्वांटिटी के हिसाब से बेसन ले सकते हैं कि आप कितने एग ले रहे हैं, उसी हिसाब से आप बेसन लीजिएगा। बेसन आप कम लीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा बेसन की ज़रूरत नहीं होगी। देखिए, यहाँ पे मैंने बेसन लिया है, उसमें स्वाद अनुसार नमक डाला है, लाल मिर्च डाली है, थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करा है और चाट मसाला ऐड करा है। और अब इन सबको मैं एक मिक्सचर बना लूँगी। देखिए, इसका मिक्सचर जो हमें बनाना है वो ना ही बहुत ज़्यादा थिक होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए। देख सकते हैं आप, मैं इसका बैटर मैं बना रही हूँ, आप देखिएगा। लेकिन आप कोशिश कीजिएगा कि इसका जो बैटर है वो थोड़ा सा आप थिक रखें, क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा पतला रखेंगे, देखिए आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, इस तरीके से होनी चाहिए, क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा पतला रखेंगे तो अंडा जो है बेसन नहीं रोक पाएगा, क्योंकि अंडा चिकना होता है तो बेसन उसके ऊपर से हट जाएगा। इसलिए आपको बैटर थोड़ा गाढ़ा रखना है, जैसे कि मैंने रखा है। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमने बॉयल एग लिए थे उसको हम छील लेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, इन बॉयल में फोक से या फिर किसी भी चाकू से आप जो है ऐसे डॉट डॉट कर लेंगे। इससे क्या होगा, जब आप पकौड़ी बनाएँगे तो अंडे फटने का डर नहीं रहेगा, नहीं तो अंडे फट जाते हैं तो वो हमें जलने का डर रहता है। इसलिए मैंने इस तरीके से सब में फोक से छेद कर लिए हैं। उधर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, उस पर मैंने ऑयल डाल दिया है। आप रिफाइंड ऑयल कुछ भी ले सकते हैं जो आप पसंद करते हो। और आप देख सकते हैं इस तरीके के हमें पूरा साबित अंडा लेना है और इस तरीके के बेसन में अच्छे से उसको कोट कर देना है। आप देख सकते हैं बेसन गाढ़ा है, इस वजह से कितना अच्छे से अंडे के ऊपर लग गया है। और अगर यही बेसन पतला होता तो अंडा चिकना होता है, उसके ऊपर से वो बेसन हट जाता। देखिए इस तरीके से मैंने पहले दो एग लिए हैं और उसको एक साथ डाल दिया है। आप दो से ज़्यादा भी डाल सकते हैं या वन बाय वन करके भी डाल सकते हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम बना रहे हैं तो कोशिश कीजिएगा एक या दो एक साथ डालें और फिर जब आप बना लेंगे, आपको प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जब हमें एग डालना है तेल में तो उस समय हमें जो फ्लेम है वो हाई पे रखनी है। और जब हम उसको डाल देंगे तो उस, उसके बाद 10 से 15 सेकंड के बाद हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे। अगर आप कोई भी कुकिंग मीडियम फ्लेम पे करते हैं तो एक तो वो अच्छे से अंदर तक पक जाता है। ये देखिए, मीडियम फ्लेम पे करा और मैंने इसको पलट दिया। उससे क्या होता है, हमारा जो भी चीज़ होती है, चाहे हम पकौड़ी बना रहे हो या कोई भी चीज़, मीडियम फ्लेम पे बनाने से क्या होता है, वो अंदर तक पक जाती है और क्रंची बनती है। देखिए यहाँ पे मैं मीडियम फ्लेम पे ही इसको सेक रही हूँ और आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं और कितने अच्छे लग रहे हैं। देखिए अब मैंने क्या करा, इसको कढ़ाई में से निकाल लिया और इसको दो मिनट के लिए ठंडा होने रख दूँगी प्लेट में।
और जब ये ठंडा हो जाएगा, उसके बाद हम जब ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा, उसके बाद हम इन दोनों को अलग कर लेंगे। आप इसको हाथ से भी अलग कर सकते हैं और चाकू से भी। उसके बाद हम क्या करेंगे, इन पकौड़ियों को बीच में से कट कर लेंगे, जैसे कि मैं कर रही हूँ। आप इसको फ्रेंड्स एक बार बनाइएगा और ट्राई कीजिएगा। ट्रस्ट मी गाइज, आपको ये बहुत पसंद आएगी और अगर आपने एक बार बना ली तो बार बार बनाएंगे। लेकिन हाँ, फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा बनाने के बाद कि आपको कैसी लगी। देखिए अब हमने इनको बीच से कट कर लिया है। उसके बाद जो हमने चटनी बनाई थी उसको इसके ऊपर अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे और उसके बाद जो हमने प्याज काटा था वो हम इसके ऊपर गार्निशिंग कर देंगे और हमारी चटपट एग की पकौड़ी बनके हो गई है रेडी। फ्रेंड्स आप एक बार इसको खाइएगा, ये जितनी अच्छी देखने में लग रही है उससे दस गुना अच्छी ये खाने में लगती हैं और ना ही इसको बनाने में आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। तो फ्रेंड्स एक बार मेरे रिकमेंडेशन पे इसको ज़रूर बनाइएगा और आपको बनाने के बाद ये कैसी लगी आप इसको खाइएगा और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर कीजिएगा। और अगर मेरी रेसिपी और मेरे एफर्ट अच्छे लगे हों तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मेरे चैनल को। और इससे पहले मैंने डोसा की रेसिपी शेयर करी है कि कैसे आप घर पे बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल डोसा बना सकते हैं जो ना ही चिपकेगा और दो मिनट में बनके रेडी हो जाएगा। वो रेसिपी भी मेरे चैनल पे है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है।
तो देखा फ्रेंड्स कैसे मैंने अंडे की पकौड़ी बनाई और वो देखने में भी कितनी अच्छी लग रही थी और जितनी अच्छी वो देखने में लग रही थी उतनी ही अच्छी वो खाने में भी लग रही थी। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो, मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आके कमेंट किया करिए, ताकि मेरे जो और भी न्यू सब्सक्राइबर हैं उनको भी पता चले कि मेरी रेसिपी आप लोगों ने ट्राई करी तो आप लोगों को कैसी लगी। तो फ्रेंड्स I hope आपको मेरी आज की वीडियो और आज की ये रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe my channel. और अगर आप कोई नई रेसिपी देखना चाहते हैं किसी नई तरीके से तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। Till then bye bye.